गाय की कहानी एक समय की बात है, एक छोटी सी गाय जंगल में रहती थी। वह बहुत ही प्यारी और मस्तिष्कशिक थी। उसके पास सभी जानवर उसे बहुत पसंद करते थे क्योंकि वह बहुत मेहनती और सहायता करने वाली थी। डॉट एक दिन गाय ने जंगल में एक नया दोस्त बनाया जिसका नाम बंदर था। वह दोनों दिन भर एक साथ खेलते और मस्ती करते थे। बंदर गाय की मेहनत को देखकर हमेशा उससे प्रेरणा लेता था। डॉट एक दिन जब गाय और बंदर ने खेलना बंद किया, तब बंदर ने कहा, मेरे पास एक आदमी के घर का पता है जहां हम धन कमाने के लिए कुछ काम कर सकते हैं। क्या तुम आना चाहोगी? गाय ने खुशी से कहा, हाँ बंदर, मैं बहुत मेहनती हूँ और आदमी के घर में काम करना चाहती हूँ। इसलिए वे दोनों अगले दिन आदमी के घर की ओर निकल पड़े। वहां पहुंचने पर उन्होंने आदमी से कहा, क्या हम यहाँ आपकी सहायता कर सकते हैं? आदमी ने उन्हें धन्यवाद कहा और उन्हें अपने खेत में ले गया। गाय और बंदर ने खेत में काम शुरू कर दिया। गाय ने घास खाने वाले गायों के लिए घास काटी और बंदर ने आदमी को उसके सबसे बड़े अनाज सटे हुए दिखाए। कुछ दिनों बाद आदमी ने गाय और बंदर से कहा, तुम दोनों ने बहुत अच्छा काम किया है। मैं तुम्हें बहुत धन्यवाद देता हूँ। अब तुम दोनों घर जाओ और अच्छी खाने का आनंद उठाओ। गाय और बंदर ने खुशी से धन्यवाद कहा और उन्होंने अपनी यात्रा को पूरा करने के लिए रास्ते में चलना शुरू किया। जब वे घर पहुंचे तो गाय ने बंदर को एक शुभकामना दी और अपने दोस्त के घर की ओर जाने के लिए अलविदा कहा। डॉट बंदर धन्यवाद देकर उसे छोड़ने के बाद गाय अपने आराम से खेत में चली गई। वह बहुत खुश थी क्योंकि उसने देखा कि मेहनत करने और सहायता करने का फल बहुत मीठा होता है। डॉट इस गाय की कहानी से हमें यह सबक सीखना चाहिए कि हमें मेहनत करनी चाहिए और दूसरों की सहायता करनी चाहिए। हमें दूसरों के साथ सदस्यता से रहना चाहिए और हमेशा अपने दोस्तों के लिए खुशियाँ चाहिए। जब हम सहायता करते हैं और मेहनत करते हैं तो हमें आनंद और सफलता मिलती है। डॉट इसी तरह गाय ने अपने दोस्त बंदर की मदद की और वे एक साथ काम करके बहुत सारी खुशियों को जीते। गाय ने सिखाया कि दोस्ती, मेहनत और सहायता से हम सभी एक दूसरे को मदद कर सकते हैं और खुश रह सकते हैं।